बिवाडी के फूर्बाग श्रीतन में स्थित, रीको इंडेस्ट्रिल एरिया में संचाल लिते गत्ते की टाकिंग बनाने वाली कम्पनी में मंगलवार रात करीब आठ बजे अंक्यात कार्णों के चलते भीशन आग लग गई, जिससे कम्पनी में रखा लाख रुपे का माल राक हो गया, सुचना लगते ही मोके पर रीको फाय स्टेशन सहीद नगर परिशत फाय स्टेशन से दमकल की गाडियों को भेजा गया, जहां पर गाडियों के द्वारा आग बुछाने का काम किया जा रहा है, लेकिन आग बेकाबू होकर लगातार भड़क रही है, आग से देखते ही देखते भीशन डूतारन कर लिया, और इस कंपनी के बगल में ही संचालित परनीचर बनाने वाली जैनाती इंडरस्ट्रीज को भी अपनी चपेट में ले लिया, गत्ये बनाने वाली फैक्टरी में ग्राउं फ्लोर पर लगी आग धीरे धीरे कर, कंपनी के तीन मनजल तक पहुँच कई और उसमें रखा गत्ये का तयार माल और रौ मैटीरियल पूरा चलकर राख हो गया, आग की लगते बगल की कंपनी में रखी रेगजीन के आइटम में जाकर लगी, रेगजीन में लगी आग को काबो करने का काम किया जा रहा था, बताया जा रहा है कोई भी करमशारी या मालिक किसी पे तरह की जानकारी नहीं दे रहा है। क्योंकि हीट के खारण उसमें बगल में आग कर लिगी थी, जो कि अभी लगवल निन्याने पसंद कर लिगी है, अब पूरता आग इसी कंपनी में है, जिसमें भी अभी दिक्तत जो हमें आ रही है कि इसकी जो शेड है, वो गिरने लगए है और उसका जो लोहा पिगलने ल क्याते है